हेलोगाईज तो चलिए आज बनाते हैं आठा समोसा सबसे पहले हम आलू कर लेते हैं चलिए बढ़ते आएगे सबसे पहले कड़ाई लेंगे उसमें दो टेबल स्पुन अल डालेंगे उसमें हाफ टे स्पून जीरा, मेथी सीड वन फोर्थ, वन फोर्थ राई, कलाउंजी वन फोर्थ, और पन फोर्थ अजवाईन, अद्रक लैसन और मिर्ची का पेस्ट टाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे चलिए यह अच्छे से मिक्स हो गया, दीमे आज पर ही हमें कुप करना है, और यह आलू हमने पहले से बॉयल कर लिये थे, यह चार-पाच आलू है, इसे रफली हमें से तोड लेंगे इस तरह से, और चलिए अब इसमें डाल देते हैं, और कुछ स्पैसे डालते हैं, थोड़ मसाला हाफ टीव स्पून, तलाल मेश पॉर्डर हाफ टीव स्पून, और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, आप चाहे तो चाट मसाला भी एड़ कर सकते हैं, और इसे अच्छे से धीमे आज पर ही कुप करेंगे हम, चलिए इसे ढख कर पकने देते हैं, और यह देखिए, आलू ने सभी मसाले को एबजॉब कर लिया है, और यह आलू बनकर तियार हो गया, चलिए आटा लगा लेते हैं, डू लगा लेते हैं, सबसे पहले हम, एक कटोरी आटा, उसमें नमक, दो टेबल स्पून, घी डाल कर इसे, और इसमें थोड़ा सा अजवाइन, डाल कर मिक् करना है हमें, इस तरह से मेक्स करते जाएं, और हाथों से, दोनों हाथों से मसल दीजिए, इस तरह से, ताकि आटा अच्छे से घी एबसॉब हो जाए, यह देखें, इस तरह से करते हुए जाएं, यह देखें, आटा तेयार है, चलिए पानी डाल कर इसका डू बना लेते ह ताइटी डो बनाएंगे इसका इस तरह से आठा तयार हो जाएगा ये देखिए चलिए अब कड़ाई चड़ा देते हैं उसमें थोड़ा डीप फ्राई के लिए तेल डाल देते हैं और अब लोईयां बना लेते हैं पटाफट चलिए लोईयां हमने काट लिया है और चलिए समोसे बना लेते हैं अच्छे से इस तरह से बेल कर हमने आठा और पानी का घोल तयार कर लिया था और इसके चारो तरफ हम लगा देंगे इस तरह से अरब हम समोसे का शेप दे देते हैं और इसमें आलू की फिलिंग डाल देते हैं जो हमने त्यार किया था इस तरह से डाल क और इसे अच्छे से सील कर लेंगे, तक ये खुले। इस दर और समोसे बना लेते हैं और ये समोसे ने समोसे तरह त्यसक्ड येन समसे तैयार हो गया है आइल दुर्धे गरम हो गया है और issबीक मेड Trent मेडियम ने कोप करेंगे अच्छे अच्छे से लो टू मीडियम फ्लेम पे इस तरह से सारे समोसे हम तल लेंगे यह देखिए एक तरफ सिख जाने के बाद गोल्डेन ब्राउन हो जाएगा तो हम इसे पलट देंगे और यह लीजिए आटे के समोसे घर पर बनकर रेडी इसे इंज्जॉय कीजिए टी टाइम में इप चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए